हाय दोस्तों, तो आज हम जानेंगे कि charash kya hota hai, ganja किसको कहते हैं, kenbish की परिभाषा क्या है, तो NDPS में इनकी क्या परिभाषाएं दी गई हैं, आखिर क्या पकड़ा जाता है चरस में, किसको कहते हैं, क्या चरस कहलाएगा, क्या गांजा कहलाएगा, जिसमें ये बड़े-बड़े फिल्म स्टार भी जो है लपेटे में आ जाते हैं और इनको भी जो है सज़ा भुगतनी पड़ती है। तो आइए देखते हैं। kenbis hemp से अभिप्रेत, तो ये सब जो है चरस और गांजा जो है दोस्तों ये काय के अंतर्गत आते हैं, kenbish के अंतर्गत आते हैं। kenbish का एक पौधा होता है, ठीक है, इसको हेम्प भी कहते हैं। तो ये kenbis hemp का पौधा आता है, तो इसमें तीन चीज़ें आती हैं, एक चरस आता है, एक गांजा आता है और इनका कोई मिश्रण आता है अलग से, ठीक है। तो सबसे पहले चरस को देखेंगे अपन, चरस क्या होता है। चरस अर्थात कच्चा या शोधित किसी भी रूप में पृथक किया गया रेजिन जो kenbish के पौधे से प्राप्त किया जाता है। जो kenbish के पौधे से जो रेजिन निकाला जाता है वह चाहे कच्चा हो या शोधित किया गया हो, ठीक है, ये सब चरस कहलाता है। जो रेजिन रेजिन निकाला जाता है kenbish के पौधे से वो चरस कहलाता है। इसके अंतर्गत हसीस तेल, बॉलीवुड में बहुत ही फेमस है ये हसीस तेल, ठीक है, और द्रव हसीस और ऐसे ही नाम से जितने भी सांद्रित निर्मित होते हैं, ये सब जो रेजिन होता है ये पूरा का पूरा कुछ ही बना लो इससे मिलावट करके थोड़ी बहुत इसमें, तो ये सब चरस कहलाती है। तो जो kenbish के पौधे से रेजिन प्राप्त होता है, ठीक है, उससे जो तेल वगैरह जो बनाया जाता है, निकलता है, तो इस जो रेजिन निकाला जाता है उससे पृथक किया चाहे वो कच्चा हो या शुद्ध, सब क्या कहलाता है दोस्तों, ये चरस कहलाता है। जो रेजिन निकल गया उसका रस निकल गया, ये सब क्या है, चरस में चला जाता है दोस्तों। अब ganja kya hota hai, अब अपन गांजे को देखते हैं। तो गांजे की परिभाषा आती है बी में है इसकी, ठीक है। तो गांजा अर्थात kenbish के पौधे के फूलने और फलने वाले सिरे। तो जो kenbish का पौधा होता है इसके फूलने और फलने वाले सिरे होते हैं, जो ऊपर वाले सिरे होते हैं जिनमें फूल और फल लगते हैं, ठीक है, वे किसी भी नाम से ज्ञात हो क्या कहलाते हैं, गांजा कहलाते हैं। लेकिन जब बीज और पत्तियां जब सिरे के साथ ना हो नहीं है, देखो इनके अंतर्गत बीज और पत्तियां जब वे सिरे के साथ ना हो नहीं है, अगर बीज और पत्तियों को अलग-अलग कर दिया गया तो फिर वो गांजा नहीं कहलाते हैं, ठीक है। अगर जो फूलने वा और फलने वाले सिरे हैं जब तक उनके साथ पत्तियां और ये बीज लगे हुए हैं तब तक वो गांजा कहलाते हैं, और बीज और पत्तियां जब अलग हो जाते हैं उनसे तो फिर वो गांजा नहीं कहलाते। पत्तियों का अलग परिभाषा दी गई है पत्तियों की, ठीक है। और जो सिरे होते हैं फूलने और फलने वाले ऊपर ऊपर के, ठीक है, डंठल टाइप के छोटे छोटे, ये गांजा कहलाते हैं, ठीक है। तो अपन ने चरस और गांजा को आप समझ गए होंगे। तब kenbish के पौधे से निकलते हैं, जो रेजिन निकलता है वो चरस होता है, और जो फूलने फलने वाले ऊपर वाले सिरे होते हैं वो गांजा कहलाते हैं। उसके छोटे छोटे ऐसे ऐसे फीस होते हैं, आपने देखे होंगे। और जब बीज और पत्ती जब तक उसमें साथ में रहती है पूरा का पूरा कहलाते हैं, अब उनको अलग कर दिया जाता है तो वो अलग बन जाते हैं। तो इसलिए गांजा और चरस आपको समझ में आ गया होगा।